सब्सक्राइब कीजिए टेग गूरू सपोर्ट चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूले ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अपने किसी भी सैमसंग के मोबाइल में डेटा रोमिंग कैसे आफ करें यानि कि अपने सैमसंग मोबाइल से डेटा रोमिंग कैसे हटाएं तो चलिए सीखते हैं तो आपको सबसे पहले अपने मोबाल की सेटिंग को ओपन कर लेना है अब सेटिंग में आने के बाद सबसे उपर आपको एक उप्षन मिलेगा connections का इस पर क्लिक कीजे यहाँ पर आपको एक और उप्षन मिलेगा mobile networks का इस पर आपको क्लिक करना है अब mobile networks में आने के बाद आपको सबसे उपर एक option मिलेगा data roaming का अगर आपको यह option अभी भी नहीं मिल रहा है तो आपको यहाँ पर एक option मिलेगा search button का यहाँ पर देखिए setting में search button का एक option होता है इस पर क्लिक कीजे और यहाँ पर आपको search का लेना है data roaming और वो option जहाँ पर भी होगा वो आपके सामने आ जायेगा तो इस option को आपको open कर लेना है यहाँ से मैं open कर लेता हूँ तो इसको off करने के लिए इसको हटाने के लिए क्लिक करना है इस button को ऐसे click करना है और देखें यहाँ पर यह जो data roaming है वो off हो चुका है अगर आप इसको दोबारे से on करना चाहते हैं तो फिर से इस पर क्लिक कीजिए और यह on हो जाएगा तो यहाँ पर मैं इसको off कर देता हूँ इस प्रकार से आप अपने Samsung के mobile में data roaming को हटा सकते हैं या फिर off कर सकते हैं वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी question है तो comment box में जरूर से पूछी लिजिएगा